ताजा तरेन खबरों के लिए Prime News 24 को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन का बटन दबाए तक NGT के आदेश से नदियों से खानन पर रोक लगा दी जाती है लेकिन इसके बावजूद भी पावर में कमपनी लगातार नदियों से खुले आम अव्यज रेत निकाल रही है और उसके लगे Private ठेकेदार अधिकारियों और पुलिस के नाम पर लगातार वसूली कर रहे है पावर में कमपनी का खुले आम रेत लूटना और जिला प्रशाशन का मुगदर्शक बने रहना संदेश के घेरे में आता है वहीं बता दे कि भिंड जिले में पावर में कमपनी को चार जगह डंप की अनुमती मिली थी जिसमें सक्रा उम्री, कमलपुडा अमायन, गोरोई रोन, नुनाटा देहाथ थाना और इसके अलावा कहीं भी अनुमती नहीं थी इसमें कई जगह ऐसी है जहां रेट डंप नहीं है लेकिन कागजों पर रेट डंप दिखाई जा रहा है और सीधा खेल नदियों से चल रहा है लहार के ब्लॉक कॉंग्रेस अध्याच देवेंदित रिपाठी का कहना है कि भाजपा की अंधि बहरी सरकार में अधिकारी मस्ती में चूर हो गए है कोई पूछने वाला नहीं है जब तक उचिस्तर से लगाम नहीं लगाई जाएगी अंधेर नगरी चौपट राजा जैसा राज जारी रहेगा लहार के अधिकारी लगातार साजेदारी से अवैद उत्खनन करवा रहे हैं और ऐसे में अधिकारीयों की कॉल डिटेल भी निकलवाने की मांग करेंगे जिसमें ज्यादा से ज्यादा रेत माफियाओं की डिटेल निकलेगी छेतरे मंडोरी अजनार पर दिन रात अवैद उत्खनन करते ट्रैक्टर देखे जा सकते हैं रात होते ही रेत का खुला खेल देखने को मिलने लगता है हम वरिष्ट अधिकारीयों से शिकायत कर अवैद उत्खनन को पुर्ण रूप से बंद करवाएंगे अगर वरिष्ट अधिकारी फिर भी लापरवाही बरते हैं तो जनांदौलन करेंगे प्राइम न्यूस 24 के लिए इमरान अली खान की रिपोर्ट